हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताने वाले हैं Wages का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज़ कैसे करते हैं। So let's start the video. Wages का अर्थ होता है वेतन, मजदूरी, मेहनताना। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, wages fell precipitously as also did rents. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है मजदूरी में तेज़ी से गिरावट आई, साथ ही किराए में भी गिरावट आई। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। At the same time wages remained low. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है साथ ही वेतन भी कम रहा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Finally she felt comfortable about her wages. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अंत में उसने अपनी मजदूरी के बारे में सहज महसूस किया। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। In spite of this wages showed a rising tendency. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इसके बावजूद मजदूरी में वृद्धि की प्रवृत्ति दिखाई दी। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ-साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।